तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले उन हैविट्स के बारे में जो अगर किसी स्टुडेंट्स के अंदर होती हैं तो वो कभी भी जीपेट कॉलिफाइड नहीं कर पाएगा जीपेटी नहीं जिन्दगी में कोई भी गॉल अचीब नहीं कर सकता अगर ये हैविट्स के अंदर है तो आज जो हम चार एंसी हैविट्स की बात करेंगे जो कि अगर आपके अंदर हैं तो आप जिन्दगी में कभी भी कोई गॉल अचीब नहीं कर पाएगे तो चलिए देखते हैं कौन-कौन सी है वो habits उम्मीद करता हूँ आपके अंदर इनमें से एक भी habits ना हो और अगर इनमें से कोई habits आपके अंदर है तो it's very dangerous तो वीडियो को end तक देखेगा और देखें कौन-कौन सी वो 4 habits जो कि आपके लिए ज़्यादा खतरना है तो सबसे पहले यह भी था हमारी negative mindset यह सब कि मैंने पहले भी वीडियो में बताया था कि जिन persons का mindset negative है students की बात करेंगे especially हम G-Pet पर focus करेंगे कि जिन student का mindset यह negative mindset है कि यार पता नहीं मैं कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा मेरा स्लेवर से complete नहीं हुआ उसका इतना होगा है मेरा तो इतना बिल्कुल भी नहीं हुआ मुझे लग रहा है एक साल का गेप लेना पड़ेगा मेरे को मेरी revision भी यह भी नहीं हुआ वह भी नहीं हुआ फलाना फलाना तो अगर यह ऐसा mindset अगर कोई students रखता है इस टाइम पर जबकि कि हमारे GPT न बहुत कम दिन बच हुए लास्ट टाइम पर तो वो कभी भी effectively अपना exam को prepare exam के लिए पर नहीं कर पाएगा ना उसको अच्छे से दे पाएगा ठीक है तो negative mindset बहुत बड़ी mistake होती students कि आपके अंदर नहीं होनी चाहिए हमेशा positive thinking में रहिए कि आराम सो जागा हाँ आप बोलेंगे सिर्फ अगर सोचने से अगर जिए से qualified होता तो अब तक हम करी चुके होते हम तो यही सोचते दिन रात के हमारा हो जाएगा हाँ मैं मैं म भी आपका मन लगया तो mindset positive होना बहुत जरूरी है कोई भी goal achieve करने के लिए ठीक है तो यह था हमारा पहला point there is negative mindset तो उम्हीद है आपका mindset negative नहीं होगा आप भी positive mind के साथ आप भी positive mind के साथ ही preparation कर रहे होंगे ठीक है चलिए अब बात करेंगे हमारी second habit तो second point हमारा thinking about only problem solution बहुस सारे students problem के बारे में सोचते रहे तो उनके दिमाग में चलता रहता यार यह कैसे करूँ यह तो होई नहीं रहा है मेरे marks कमा रहे हैं मेरी preparation क्यों नहीं हो पाई में syllabus complete क्यों नहीं कर पारा हूं बस बोबस problems के बारे में सोचते रहे यह नहीं देखते कि आद चलिए मे marks कमा रहे है तो किस तरह सुनको बढ़ा या इसलिए बस complete नहीं हो पारा मेरी revision complete नहीं हो पाई तो किस तरीके से में टाइम टेविल मैनेज करूं कि इतने दिन के अंदर मेरा सारा जोई की सच्च है इसके solution फर focus करो उस पर ध्यान दो कि इसका solution किस तरह से निकल सकता यह problem है तो उसके solution किस तरह से किया जा सकता नहीं होती है ठीक है तो आपको क्या problem पर जा focus करने के बजा है आपको उसके solution पर focus करना तो यह थी हमारी second mistake चलिए अब बात करेंगे हमारी third mistake कि थार्ड मिष्टेक है थार्ड मिष्टेक जो करते हैं कि वो डे वाई डे अपना गोल सेट नहीं करते हैं तो बहुत सार्ट की ठीकिंग क्या रहती है जो होगा देखा जाएगा वो क्या ज्यादा दिमाग लगाने की जरूवत नहीं समझते कि यार किसी चीज पर थोड़ा दि कारशी है क्योंकि कुछ भी जब तक आप नहीं करोगे तब तक कुछ नहीं होगा और जब आप इस भारे से छोड़ देते हो नसीब के उपर तो फिर वह होता है कि जो नहीं होना चाहिए तो आप अपना नसीब एक तरीके से खुड डिशाइट कर सकते हैं अपने हिसाब से व हो जाएंगे तो यह बिल्कुल गलत माइंडशेट है गलत थिंकिंग है ऐसा कुछ नहीं होता है जो मेहनत करता उसी का होता है मैंकि जो इस भरोसे रहता है कि ठीक है नसीब का खेल इसा वेसा तो वह उसका कभी भी क्वालिफाइट जीपेट क्या कोई भी गोल उसका चीब नहीं हो पाता ठीक है तो आपको कभी मुगदर के वरोसे नसीब के बीरोसे और जिंदगी के बरोसे नहीं रहना है मेहनत करनी है मेहनत करने वाले कोई सफलता मिलती जिम्गी में ठीक है एक तरीके से मोटिवेशनल वीडियो की तरह हो रही है बैट यह सच्छा ही है ठीक है आपको लाश्ट टाइम का भी जैसा कि आपके जीपेट एक्जाम में बहुत कम दिन बच हुए है 15 दिन के लगभग बच हुए तो इस टाइम के आपको सिफ अब डे को अपने प्लान करिए कि मेरे को आज इतना यह तेस्स सीरीज यह लगानी वह लगानी उससे सबसे अपने 15 दिन को अच्छे से प्लान करके चलिए ठीक है और पूरा वक्त का यूटिलाइजेशन कीजिए आपको यहां पर एक एक सेकेंड बहुत जादा कीमते इस ठीक है तो यह था हमारा थाट पॉइंट जो होगा देखा जाएगा ठीक है तो इस भरोस से तो बिल्कुल भी मत रिए चलिए अब बात करें हमारे फॉर्ट एंट फाइनल पॉइंट की वह हमारा ओवर कॉन्फिडेंस ठीक है यह बहुत हानिकारक चीज होती है स्वास्त के जिन बच्चों के अंदर ओवर कॉन्फिडेंस अजाता है दो चार्ट टेस्स लगा दी अच्छा माक्स आगए का अरे अब तो बस अब तो कर डालेंगे अब तो हमें सब कुछ आता है तो इस तरीका ओवर कॉन्फिडेंस में बहुत जारे बच्चों का जो एकी नुकसान ह ओवर कॉन्फिडेंस बहुत ही युझा होतिये ना उटर अपकी दिमाइग में कभी ओवर कॉन्फिडेंस नहीं language आपकी प्रिपेशन जितनी अच्छी ज quand States expression करो गया उतनी आपके लिए कम हें क्योंख्यव कोई ज़्यादा मुस्टल काम नहीं नहीं तो आपको अच्छी क से पास वह ना सिर्फ वालिफिकेशन का टारगेट नहीं रखना आपको brewing का टारगेट रकना के silos इसके अंदर आना तोप टेन के अंदर आना इस तरह कि कि आपको माइंडशेट रखना है ठीक है मैं कि क्वालिफिकेशन तो आराम से हो जाते हैं कोई भी बच्चे तो जो ही कि आपको ज्यादा ओवर कॉन्पिटेंट नहीं होना कि थोड़े मांक ज्यादा आगा या फिर थोड़ा हमारा सलिवस कंप्रीट होगा है तो आरे हमने त दिनी अब तो हम सबकर डालेंगे ठीक है इस तरीकी के ओवर कॉन्पिटेंस मनत रखिए एक एक टाइम का एक मिनट का पूरा यूटिलाइजिसन कीजिए उसका यूस की